कीवर्ड सर्च में हमने पहले बात की थी कि कीवर्ड की डिफरेंट टाइप्स होती है अब डिफरेंट टाइप्स हमें बताती हैं कि हमारे लिए कौन सा कीवर्ड बेतर है जिसमें short tail और long tail keywords हमने discuss किये थे उनमें हमने simple queries और money keywords भी discuss किये थे इस lesson में हम बात करेंगे कि वो money keywords actually find कैसे करने है आपको याद होगा कि मैंने कहा था कि सिर्फ keywords नहीं identify करने हमने keywords के अंदर उसका motive भी देखना होता है उसकी intent भी देखनी होती है intent से मुराद कि customer क्या सर्च करना चाह रहा है और वो क्या mind में रखते हुए वो सर्च कर रहा है तो हमें कुछ keywords बड़ी clear guidance दे देते हैं कि हम उस customer को क्या deliver करेंगे तो वो हमसे sale ले सकेगा for example अगर कोई mobile phone सर्च कर रहा है तो हमें ज़्यादा clarity नहीं है लेकिन अगर कोई brand का नाम लेकर mobile phone साथ prices लिख रहा है तो possibility है कि वो शायद उसको खरीदना चाहता है क्योंकि जब वो उसकी prices सर्च कर रहा है तो might possible कि वो जेब में पैसे लेके बैठा वा है और उसको वो देख रहा है कि budget में है या नहीं और अगर budget में है तो शायद उसको buy भी कर ले तो ऐसे keywords जो ultimately आपके business को grow करते हैं sales और leads के थूरू उनको हम money keywords कहते हैं तो अगर आप अपनी website के लिए काम कर रहे हैं तो भी आपके लिए बड़े important हैं और अगर आप किसी client की website के लिए काम कर रहे हैं तो अभी ये बड़े important है सवाल ये है कि ये होते कहां पर हैं और मिलते कैसे हैं तो मैं आपको इस lesson में वही बताऊंगा कि किस तरह से हमने जो keyword research की है उसके अंदर हम अपने keywords को classify करेंगे different categories में और उसमेंसे हम understand करेंगे कि कौन से keywords money keywords हैं अभी तक जो हमने classification की थी उसमें हमने relevancy wise ये देखा था कि मुझे कौन से keywords चाहिए हैं और कौन से keywords नहीं चाहिए हैं लेकिन मैं उनमेंसे ये भी देखूँगा कि मझे जो चाहिए हैं उनमेंसे money keywords कितने हैं जो exact intent clear कर रहे हैं और कौन से keywords हैं जो चाहिए तो हैं लेकिन maybe उनमें intent clear नहीं है आएए देखते हैं जैसे कि हम इस screen पे देख सकते हैं कि मेरे पास वही mobile phones का folder है और उसमें मैंने एक जो sheet create की थी जिसमें मैंने सारे keywords clean किये थे मैं असी file को दोबारा open करूँगा और इसमें मैंने पहले कुछ keywords highlight किये थे जिसमें green color का मतलब यह है कि यह वो keywords हैं जो मुझे लगता है कि मेरे business से related है और red का मतलब यह है कि यह वो keywords हैं जो शायद मुझे नहीं suit करेंगे या मेरे लिए नुकसान दे भी हो सकते हैं तो यह मैंने जब highlight किये थे तब मैं इनकी relevance चेक कर रहा था अब इनी keywords में हम कोशिश करेंगे उन keywords को दूणने की जिन से हमें लगता है कि शायद हमें पैसे मिल जाएं for example अगर आप किसी brand का mobile बेच रहे हैं तो आपको जितने long tail keywords मिलेंगे उनमें intent ज्यादा clear होती जाएगी अब short tail की traffic ज्यादा होती है इसके वो ज्यादा highly searched keywords उपर आ रहे हैं लेकिन चुके long tail की searches कम होती हैं तो हमें स्क्रॉल करके नीचे जाना पड़ेगा जहां पर हम यह देख सकेंगे किन phones की exact searches हैं या कौन से ऐसे keywords हैं जिनसे हमें exact पैसे मिल सकते हैं मेरी कोशिश यह है कि मैं उन keywords को निकालू for example जैसे कि यह word लिखावा latest mobile phones with prices and features यह शायद वो लोग search करें जो कोई phone खरीदना चाहते हैं लेकिन उनको यह नहीं बता कि वो कौन सा phone खरीदना चाहते हैं तो उनको यह help चाहिए कि कौन से ऐसे latest phone है जिनकी prices भी उनको मिल जाएं और उनके features भी उनको मिल जाएं और उस बेश पर वो decision ले लें कि यह किस तरह से उनको कौन सा phone suit करेगा उनके budget के अंदर अगर आप इसकी searches देखेंगे तो इसकी searches तक्रीबन दस से एक सो है यह searches देखने में तो कम है लेकिन अगर आप ऐसे हजारों keywords की ranking ले लें तो आप यह 10 से 100 keywords ऐसे keywords है जो basically वो लोग आपको search करते चले जाएंगे और आप उस पर rank करते चले जाएंगे और यह बिलकुल वो traffic है जो आपको ultimately पैसे दे सकती है क्योंके mobile phone search करने वाला और latest mobile phone with prices and features यह keyword search करने वाला दोनों में फरक यह है कि उसमें एक के पास intent नहीं है जबके दूसरे के पास intent है और हम समझ सकते हैं कि वो शायद जादा serious है अपने query के बारे में इसी तरह से एक और keyword है जिसमें compare mobile phone deals अब यह keyword कौन लोग search कर सकते हैं अब deals एक नई category launch हो चुकी है तो अब जब भी आप deals की बात करते हैं तो लोगों के mindset में होता है कि कोई offer मिलने वाली है या कोई discount मिलने वाला है और brands इस keyword को बड़ा अच्छी तरह से capitalize भी करते हैं तो अक्सर deals event specific होती है पर एक्जमपल black friday या new year या कोई और ऐसा event जैसे कि ईद के दिनों पर ये brands offers निकालते हैं discount देते हैं और deals देते हैं तो कुछ लोग बकाईदा wait करते हैं उन deals का जो certain मौकों पर legal made discount के ओपर वो mobile खरीद लें इसी तरह से जो हमारे ये keyword सरच करने वाले लोग हैं ये possibility है कि ये बड़े highly targeted keywords उनके लिए हैं जो wait कर रहे थे कुछ महीनों से कि कोई deal launch होगी तो हम उस deal के ओपर phone buy करेंगे तो इसको मैं highlight करूँगा as a positive keyword मुझे लगता ये है कि अगर मैं इस keyword पर rank कर जाओं तो कल को इसको search करने वाले मेरी website visit करेंगे तो might possible कि वो मुझे चीज भी खरीद लेंगे इसी तरह से एक और keyword है जिसमें cheap mobile phones for sale अब ये वो search है जिसमें लोग sale के लिए cheap mobile phone मांग रहे हैं possibility ये है कि इनके पास ज़्यदा बजट नहीं है और ये सच्टे phone देख रहे हैं और मेरे पास अगर एक cheap mobile phones का यानि के एक budget phones का पेज बना हो तो उस पर मैं एक keyword optimize करके मैं साइट traffic वहाँ गेन करना चाहूंगा ताकि मुझे ये पता हो कि ये ये लोग वो हैं जो budget phones देखेंगे तो possibility है वो उसको buy भी कर लेंगे मजीद चलते हैं नीचे मैं और देखूंगा कि और किस तरह के possibility हैं कि हमें और कौन सा ऐसा keyword मिले जो exact हमें money keyword के तोर पे count हो सकता है अब ये एक और keyword है जिसका नाम buy mobile phones online at lowest prices अब इसमें buy का word है तो ये buy का word exact चीज़ ये clear करता है कि जो भी इसको search कर रहा है वो buy करना चाह रहा है अब ये वो intent clear करता है कि ना सिरफ ये phone धून रहा है बलके ये phone खरीदने की गड़ से धून रहा है तो में लिए बड़ा relevant keywords हो सकता है तो मैं इसको shortlist करूँगा और मैं कोशिश ये करूँगा कि मैं इसको अपनी website पर optimize करूँ ताकि जब भी कोई buy लिखे साथ अपनी mobile phones या mobile phone से लेड़िट keywords लिखे उसका मैं मिल जाऊं और मैं उसके against अपनी sales भी अन कर सकूँँगा ये intent ही basically सबसे important चीज है क्योंकि अगर आपको intent clear हो जाए तो आपको पता चल जाएगा कि कौन चीज खरीदने की गरसे आ रहा है और कौन चीज खरीदने की गरसे नहीं आ रहा और यही वज़ा है कि SEO इसकदर successful है क्योंकि इसमें Google आपको ये intent ही बताता है कि आपको ये demand नज़र आ जाती है कि कितने लोग latest phone दूण रहे हैं कितने लोग budget phone दूण रहे हैं कितने लोग smartphone दूण रहे हैं और ये intent दूणना itself as a marketer आपके लिए बड़ा important है क्योंकि जितने अच्छे keywords आप दूण लेंगे अच्छे आप optimization कर सकेंगे अच्छे जादा sales आप generate कर सकेंगे जैसे कि मैंने पहले का कि आप हर keyword पे rank तो कर सकते हैं मेनत लगेगी, time लगेगा लेकिन अगर आप गलत keyword पे rank कर गे तो मसला ये होगा कि वो लोग तो आपको search कर लेंगे बट वो आप से buy नहीं करेंगे और अगर आप से buy नहीं करेंगे sales नहीं होगी sales नहीं होगी तो ultimately आपको ये लगेगा कि हमारी लिए SEO बेकार है क्योंकि SEO भी हम invest तो कर रहे हैं या आपके client को ये लगेगा कि हमने आपको hire किया है या आपको project दिया है ultimately वो flop हो रहा है क्योंकि उनको sales नहीं मिल रही है जबकि आपकी मेनत पूरी होगी क्योंको traffic अच्छी दें बड़ traffic सिर्फ traffic नहीं चाहिए traffic बलके वो चाहिए जो actually आपके customer oriented हों जो इस intent से आ रहे हों कि आपसे buy कर सके so money keywords से मराद वो keywords हैं जो ultimately sales drive करते हैं और आपका ये काम है कि आप उनको धूंडें और मैंने आपको भी ही बताया है कि वो कैसे आप कर सकते हैं